इंडस्ट्री में जब कोई टैंक हम फैब्रिकेशन करते हैं तो हमें कैसे पता चलेगा कि इस टैंक में कितना पानी आएगा? हम उसकी डायमेंशंस लेके पता कर सकते हैं कि इस टैंक में कितना लीटर पानी आ सकता है, या फिर घरों में जो टैंक छतों पर रखे रहते हैं उनका भी पता कर सकते हैं कि टैंक में कितना पानी आएगा सिर्फ एक फॉर्मूले से। तो वीडियो को पूरी देखने के लिए बने रहिए वीडियो में अंत तक। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपका अपने YouTube channel technical shadab sir में। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। टैंक का एक छोटा सा फिगर मैंने यहां पर बनाया है। देखिए इसकी हाइट ले लेता हूं मैं, कोई पांच मीटर की ले ली मैंने, इसका जो डायामीटर ले लिया वो दो मीटर ले लिया, तो D is equal to हो गया मेरा दो मीटर। इस हिसाब से रेडियस कितनी हो जाएगी, डी बाई टू होती है, यानी कि दो बटे एक, यानी कि एक मीटर की हमारी रेडियस आ गई है। और इसी तरह जो इसकी हाइट हो जाएगी, ये जो पांच मीटर है यहां पर एज it is लिखेंगे, पांच मीटर इसकी हाइट हो गई। अब इसमें जो टैंक का फॉर्मूला निकालने के लिए इसका सबसे पहले वॉल्यूम निकालेंगे जो एम क्यूब में आएगा, क्योंकि ये सारी वैल्यूज हमारी मीटर में है तो हमारा वॉल्यूम एम क्यूब में आएगा, उसको लीटर बना लेंगे तो उतना ही पानी इसमें आ जाएगा। तो चलिए फॉर्मूला देखते हैं। तो वॉल्यूम का मेरा ये फॉर्मूला होता है पाई आर स्क्वायर एच। पाई की वैल्यू रखेंगे 3.142 और आर की वैल्यू कितनी आ गई 1 इंटू वन, क्योंकि आर स्क्वायर है, और एच की वैल्यू आ गई हमारी 5। तो इसको अगर कैलकुलेट करेंगे तो ये आ जाएगा अप्रोक्सीमेटली 15.71 एम क्यूब, ये मेरी वैल्यू आ जाएगी। देखिए ये एम क्यूब में आई है। अब इसको लीटर बनाने के लिए क्या करेंगे, 1000 से इसकी गुना कर देंगे तो ये आ जाएगा मेरा 15710 लीटर पानी, यानी कि इसमें 15,710 लीटर पानी आ सकता है। तो इसी तरह अगर कोई भी डायमेंशंस होगी इसकी वैल्यू चेंज हो सकती है, इसकी भी चेंज हो सकती है, उस हिसाब से यहां वैल्यूज रखेंगे और इस फॉर्मूले से उसका वॉल्यूम निकाल लेंगे। एक बात याद रखेंगे कि इसमें जो है हम डायमेंशंस मीटर में लेंगे तो तभी हमारी लीटर्स में वैल्यू आएगी इस फॉर्मूले से। अगर वैल्यू सेंटीमीटर या मिलीमीटर में दी है तो पहले उसको मीटर बना लेंगे। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो थोड़ी भी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट फिर मिलेंगे। तब तक के लिए।